नमस्कार, Prabhasakshi Kartavyapath में आप सभी का स्वागत है। आज के इस कर्तव्य पथ में बात करेंगे कि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में विकास को गति देंगी केंद्र की ये योजनाएं, गरीब परिवारों को मिलेंगी सुविधाएं। तो आइए देखते हैं आज के इस कर्तव्य पथ को। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर ले, ताकि आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग और जानकारीपूर्ण कर्तव्य पथ देख सके। केंद्र सरकार सबका साथ सबका विकास के लक्ष्य को ध्यान में रखते हुए ही काम करती है। इसी ध्येय पर आगे बढ़ते हुए केंद्र सरकार ने मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के लिए भी विकास योजनाएं बनाई हैं। इसी का उदाहरण देते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में कई परियोजनाओं का शिलान्यास किया। इन योजनाओं की बदौलत दोनों ही राज्यों में जनता के लिए नए द्वार खुलेंगे। ये योजनाएं ऐसी हैं जिन पर केंद्र सरकार पचास हजार करोड़ रुपए खर्च करने वाली है। आइए आपको बताते हैं कि किन योजनाओं पर केंद्र सरकार काम करने जा रही है। इन योजनाओं की बदौलत युवाओं को रोजगार के अवसर मिलेंगे, वहीं गरीब एवं मध्यम वर्गीय परिवारों के सपनों को उड़ान मिलेगी। इसी दिशा में कदम बढ़ाते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश में बीपीसीएल के पेट्रोकेमिकल कैंपस की आधारशिला रखी है। इस परियोजना के तहत भारत कॉरपोरेशन पेट्रोलियम लिमिटेड के बीना कैंपस में पैंतालीस हजार करोड़ रुपए लगाकर पेट्रोकेमिकल परिसर का निर्माण होगा। इस रिफाइनरी के जरिए 1200 किलो टन एथिलीन का उत्पादन होगा, जिससे पैकेजिंग और फार्मा जैसे क्षेत्रों में लाभ मिलेगा। इस रिफाइनरी की बदौलत देश में आयात कम होगा। यह रिफाइनरी आत्मनिर्भर भारत की परिकल्पना को गति देने की पहल के अनुकूल एक बड़ा कदम है। बुंदेलखंड व आसपास के इलाकों में इस योजना के जरिए विकास की रफ्तार बढ़ेगी। इसी के साथ कई औद्योगिक परियोजनाओं की आधारशिला रखी गई है। इन परियोजनाओं के जरिए नर्मदापुरम जिले में विद्युत और नवीकरणीय ऊर्जा विनिर्माण क्षेत्र, इंदौर में दो आईटी पार्क, रतलाम में मेगा औद्योगिक पार्क और मध्य प्रदेश में छह नए औद्योगिक क्षेत्रों का निर्माण किया जाएगा। ये परियोजना 460 करोड़ रुपए से अधिक की लागत से तैयार होगी, जिसमें नर्मदापुरम में विद्युत और नवीकरणीय ऊर्जा विनिर्माण क्षेत्र को विकसित किया जाएगा। आर्थिक विकास और रोजगार पैदा करने के लिए ये बेहद लाभकारी है। इसके साथ ही इंदौर में आईटी पार्क का निर्माण होगा, जिसमें 550 करोड़ रुपए की लागत आएगी। इसके जरिए भी रोजगार के नए अवसर युवाओं को मिलेंगे। रतलाम में केंद्र सरकार 460 करोड़ रुपए की लागत से मेगा औद्योगिक पार्क बनाएगी। ये पार्क दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे से जुड़ा होगा। मेगा पार्क में कपड़ा, ऑटोमोबाइल, फार्मास्यूटिकल्स जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों के लिए एक प्रमुख केंद्र बनाने की अवधारणा की गई है। यह पार्क पूरे क्षेत्र के आर्थिक विकास को बढ़ावा देगा। इससे युवाओं के लिए प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रोजगार के अवसरों का सृजन होगा। इस पार्क की बदौलत लगभग पचास हजार लोगों को रोजगार मिलने की संभावना है।
छत्तीसगढ़ को गति देंगी यह परियोजनाएं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ के लिए 6,350 करोड़ रुपए की परियोजनाओं का शिलान्यास किया है। मूल रूप से यह राशि रेल परियोजनाओं में उपयोग होगी, जिससे नेटवर्क छत्तीसगढ़ इलाके में सुधरेगा। रेल अवसंरचना की दिशा में काम करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पूर्व रेल परियोजना चरण एक चांपा से जमगा के बीच तीसरी रेल लाइन, पेंड्रा रोड से अनूपपुर के बीच तीसरी रेल लाइन और ताईपल्ली कोयला खदान को NTPC Lara super thermal power station से जोड़ने वाली एमजीआर प्रणाली शामिल है। इन नई रेल लाइन की शुरुआत होने से पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा। वहीं रेल परियोजनाएं क्षेत्र में यात्रियों की आवाजाही को सुगम बनाने के साथ माल ढुलाई को सुविधाजनक बनाकर सामाजिक आर्थिक विकास को गति देने में मददगार साबित होंगी। भारत की ऊर्जा सुरक्षा को मजबूत करने के लिए तलाईपल्ली कोयला खदान को NTPC Lara super thermal power station से जोड़ने के लिए प्रणाली की शुरुआत होगी। आज के लिए इतना ही। अगले कर्तव्य पथ में किसी और मुद्दे पर देंगे आपको विस्तृत जानकारी। तब तक के लिए जुड़े रहे Prabhasakshi के साथ।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।